नमस्कार, मार्केट टाइम्स टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं सुरेश मानचंदा और आप देख रहे हैं इस समय पर ग्वार पर ये विशेष संवाद। बीते कई दिनों से हमने ग्वार के अंदर में एक बड़ी तेजी देखी, फिर उसके बाद हमने एक स्थिरता देखी और फिर हम एक डाउनफॉल भी देख रहे हैं। ग्वार में ऐसा क्या हो रहा है जिसकी वजह से ये तेजी और मंदी दिखाई दे रही है? क्या बाजार को ऑपरेट कर रहा है ऑपरेटर? क्या फंडामेंटल्स को मजबूत दिखाने की एक कोशिश है? मार्केट टाइम्स टीवी ने एक रिसर्च की और मार्केट टाइम्स टीवी की एक जो रिसर्च है उसके मुताबिक ऐसा कोई भी रीजन नहीं बनता जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों के अंदर में एक तरफा रैली देखने को मिले। हालांकि पीछे हमने तकरीबन तकरीबन अगर हम फरवरी से लेकर के मार्च अप्रैल तक का सफ़र देखें, यहाँ तक कि मई को भी अगर इसमें जोड़ दिया जाए तो हमने एक मोमेंटम देखा। बावन सौ रुपये तक बाजार गया, बावन सौ रुपये को ब्रेक नहीं किया, वहां से वापसी की और वापसी कहां पर ले गया? छप्पन सौ रुपये। छप्पन सौ रुपये के ऊपर बाजार स्टेबल नहीं हो पाया, वहां पर जो मजबूती थी वो यहां पर स्लिप होते हुए दिखाई दी। वो जो स्लिप थी, वो जो गिरावट देखने को मिली छप्पन सौ के ऊपर के लेवल्स, फिर उसके बाद में चौवन सौ रुपए के नीचे के दोबारा स्तर। वहीं बाजार आ गया जहां पर जनवरी और फरवरी के अंदर में बाजार एक रेंज के अंदर काम कर रहा था, बावन सौ से चौवन सौ रुपए। अब पिछले सालों के अगर आंकड़े के ऊपर पे चला जाए तो ग्वार के एक्सपोर्ट के अंदर में साल 2023-24 की जो बैलेंस शीट है, जो एक्सपोर्ट दिखाता है, वो कमजोरी दिखाता है। हालांकि वॉल्यूम वाइज अगर हम देखें तो वॉल्यूम वाइज ग्वार के एक्सपोर्ट के अंदर में थोड़ा बहुत इजाफा देखने को मिला, तकरीबन तकरीबन 200 से 300 टन ज्यादा ग्वार एक्सपोर्ट हुआ। वो शुरुआती दौर था 2023 का और 24 अंत होते होते यानी कि 23-24 फाइनेंशियल ईयर का लास्ट के जो 3-4 महीने थे वहां पर एक्सपोर्ट स्लिप होने लगा था। वैल्यू वाइज अगर पूरे साल के अगर हम ओवरऑल, अ, फिगर्स के ऊपर पे नजर दौड़ाएं तो वैल्यू वाइज तकरीबन तकरीबन 15 करोड़ रुपए के आसपास का ग्वार गम कम एक्सपोर्ट किया गया। एक्सपोर्ट 4 लाख मीट्रिक टन के नीचे ही रहा, 4 लाख को क्रॉस नहीं कर पाया और 4 लाख छोड़िए 3,20,000 मीट्रिक टन भी ये क्रॉस नहीं कर पाया। ये एक बड़ी विडंबना है। 3,16,000, 3,19,000 मीट्रिक टन ये फिगर्स आसपास ही रही, लेकिन बहुत ज़्यादा drastic change, drastic export volume हमने वहां पर ग्वार में नहीं देखा।
हाँ, अप्रैल के अंदर में हमने थोड़ा सा जंप आते हुए एक्सपोर्ट के अंदर में फिगर्स में जरूर देखा, 40 से 50 मीट्रिक टन ग्वारगम का एक्सपोर्ट ज्यादा हुआ है, लेकिन ये गारंटी नहीं है कि 2024-25 के अंदर में आपको अच्छे दाम मिले, क्योंकि डिमांड्स आगे आने वाले सीजन के अंदर में कमजोर देखने को मिल रही हैं। मार्केट टाइम्स टीवी की रिसर्च ये बताती है कि डिमांड्स के अंदर में हम अभी कमी आते हुए देखेंगे। साथ ही मॉनसून के ऊपर पे अब सबकी निगाहें लगी हुई हैं। मॉनसून को देखते हुए यहां पर अभी ट्रेडर जो है वो बाइंग साइड से हट रहा है। देखिए यहां पर एक और भी यहां पर कलाकारी होते हुए हमने देखी है कि ठीक मॉनसून से पहले बाजार को ऊपर लेकर के जाया गया, बाजार को ऊपर ले जाकर के जो स्टॉकिस्ट के पास में माल था उसको लिक्विडेट किया गया छप्पन सौ रुपए के घरों में, और मॉनसून आते आते वो छप्पन सौ रुपए को वापस से चौवन सौ रुपए के नीचे ले आया गया। तो कुछ इसी तरीके का हम यहां पर ओवरऑल पिक्चर देख रहे हैं। अब स्टॉकिस्ट ने, अब बायर ने थोड़ा सा अपने हाथ पीछे की तरफ खींचे हैं और यहां से एक नेक्स्ट जर्नी जो है हम आते हुए देख रहे हैं और यहां पर एक थोड़ी सी गिरावट हमें दिखाई देती है। हो सकता है कि इस बार बावन सौ रुपए का ये स्तर जो बड़ा क्रूशियल लेवल है बावन सौ रुपए, वो भी आपको टूटते हुए दिखाई दे और पांच हजार रुपए के स्तर छूते हुए ग्वार सीड यहां पर दिखाई दे दे एनसीडीईएक्स पर। हाजिर बाजार में तो बहुत बार नीचे गया है पांच हजार रुपए के, लेकिन एनसीडीईएक्स पर पांच हजार रुपए के नीचे के लेवल्स दिखाई दे सकते हैं। प्रोडक्शन अच्छा होने की इस बार उम्मीद है, मानसून अच्छा होने की उम्मीद है, एक्सपोर्ट थोड़ा सा स्लिप होने की उम्मीद है, लेकिन ये थोड़ा सा जल्दबाजी भी रहेगा। सितंबर तक का आपका मानसून इस बार ठीक-ठाक बताया जा रहा है और मानसून ठीक होने के साथ-साथ में ग्वार के ऊपर पे प्रेशर जरूर देखने को मिलता है। तो इसलिए ग्वार के अंदर नई पोजीशन लेने से पहले या स्टॉक करने से पहले आपको मानसून की चाल पे भी ध्यान देना पड़ेगा, प्रोडक्शन के फिगर्स पर भी ध्यान देना पड़ेगा और इसके अलावा आपको थोड़ा सा मनोवैज्ञानिक तौर के ऊपर भी ये ध्यान देना पड़ेगा कि जिस तरीके से मानसून से ठीक पहले ट्रेडर ने बाजार को उछाला, बावन सौ से छप्पन सौ रुपये का रास्ता तय किया, चार सौ रुपये का जंप लेकर के आया और उसके बाद क्या अब ये वापस पांच हजार रुपये और उसके नीचे के सफर की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। एक बॉटम टच करने की इसकी क्या कोशिश है और ये बॉटम क्या नया बॉटम होगा।
इस पर हमारी भी निगाह है और मार्केट टाइम्स टीवी की रिसर्च ये कहती है कि इसमें अभी डाउनफॉल बाकी है। कहीं मत जाइए, देखते रहें मार्केट टाइम्स टीवी, क्योंकि रिसर्च और ग्राउंड लेवल की जो रिसर्च है उसको देने का सिलसिला लगातार मार्केट टाइम्स टीवी पर जारी है।